Welcome to Hamara Careers360। आज हम बात करने वाले हैं Fitting shop के ऊपर में, और इससे रिलेटेड जो है आपको पुराना वीडियो जो लेक्चर वन लेक्चर टू में हम डिस्कस कर चुके हैं। और आज हम बात करने वाले हैं Fitting shop के ऊपर में। और हम लोग जो पिछले क्लास में देखे थे Fitting tools देखे थे, और इसमें जो है Fitting tools का जो पार्ट्स है और इसका क्लासिफिकेशन जो है इसके बारे में हम लोग देखे थे पिछले क्लास में। तो पिछले क्लास में हम लोग वर्क होल्डिंग डिवाइस के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं Striking Tool के बारे में कि फिटिंग सेक्शन में कौन-कौन सा Striking Tool यूज होता है और इसका क्या-क्या वर्क है। तो चलिए हम बात करते हैं Striking Tool के बारे में। और जो लोग भी आज नए हैं, नए जुड़े हैं, इस वीडियो को नए देख रहे हैं, तो आप पुराने लेक्चर को जा कर के वहाँ से देख सकते हैं, इससे रिलेटेड जो पहले हम लोग वीडियो डाल चुके हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Striking Tool को। Striking Tool होता क्या है? एक्चुअली Striking Tool है कि हम लोग जो भी हैमरिंग का काम करते हैं या फिर कोई भी चीज़ को हम लोग स्ट्रैक करने का काम करते हैं, तो वो सारे जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है वही है हमारा Striking Tool. तो Striking Tool में हम लोग बात करने वाले हैं क्लू हैमर, यानी हैमर का एक टाइप होता है, क्लू हैमर होता है। इसका जो है स्ट्रैकिंग के साथ साथ वेरियस पर्पस के लिए यूज किया जाता है। तो चलिए हम लोग क्लू हैमर के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये जो आप फिगर देख रहे हैं, ये इसका हैमर का पूरा डिटेल का पार्ट आउट किया गया है। ये जो हैमर होता है वो किसका बना होता है? इसका जो हेड होता है वो स्टील का बना होता है और ये इसका जो हैंडल है वो वुडन हैंडल होता है। अगर हम लोग इसकी फेस की बात करें तो ये जो फेस है, आप यहाँ इसका फेस देख रहे हैं, ये फेस जो है हमारा इसी पोर्शन से हम लोग क्या करते हैं, हैमरिंग करने का काम करते हैं। और इसके स-, जो देख रहे हैं आप यहाँ पे क्लू दिया हुआ है, ये क्लू जो है उससे हम लोग क्या करते हैं, रिवेटल का काम करते हैं। यानी भी यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि कील वूल जो हमारे पास जो है उसको हम लोग क्या करते हैं, बाहर निकालने में काम करते हैं। अगर कोई चीज़ को हम लोग फंस गया हो या फिर कील को हम लोग को सही पोजीशन में वो हैमरिंग नहीं किया गया है या फिर टेढ़ा हो गया हैमरिंग करते समय, तो हम लोग इस पोजीशन से हम लोग क्या कर सकते हैं, कील को हम लोग बाहर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो क्लू हैमर का जो है हम लोग इसका पार्ट्स के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये इसका फेस है और ये नेक टाइप का जो बना है जिसको हम लोग बोलते हैं थ्रोट। इसका जो है जो वुड के साथ जो अटैच होता है उसको हम लोग बोलते हैं हेड।
और इसके जो बगल में जो हमारा ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं चिक। ये वुडन पार्ट को हम लोग हैंडल बोलते हैं। और जहाँ पे हैंडल हमारा अटैच होता है मेटल पीस के साथ उसको हम लोग बोलते हैं आई। ये इसको नेक पोर्शन को हम लोग यहाँ देख सक देख रहे हैं आप कि जो हमारा नुकीला जो बना हुआ है उसको हम लोग बोलते हैं नेक। तो ये है हमारा क्लू हैमर का जो टाइप है और इसका डिस्कस जो हम लोग किए तो और हम लोग इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। नेक्स्ट है हैमर ऑफ टाइप, यानी कि हैमर कितने तरह का होता है। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं हैमर कितने तरह का होता है। हैमर का यूज हम लोग देख लिए हैं, हैमर के बारे में हम लोग जान लिए। तो हम लोग बात करने वाले हैं हैमर के टाइप के बारे में। देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट तरह का हैमर आपको दिख रहा है। तो हम लोग बात देखिए यहाँ फर्स्ट हम लोग जो देख रहे हैं वो है हमारा क्या, ball peen hammer, cross pin hammer, straight pin hammer, riveted hammer, slug hammer. तो ये जो हम लोग देखें पांच इसके डिफरेंट डिफरेंट तरह का जो हम लोग हैमर का टाइप देखे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है हमारा बॉल पिन हैमर। ये जो बॉल पिन हैमर का जो है थ्री डी पिक्चर है, यानी कि इसका जो हेड है वो क्या है, बॉल के शेप में होता है, इसीलिए इसको बोला गया है बॉल पिन हैमर। और बॉल पिन हैमर की हम लोग बात करें, देखिए यहाँ पे ये फिगर में आपको दिख रहा होगा, ये जो फिगर है, ये फिगर में आप देखिए इसका जो हेड पोर्शन जो है वो क्या है, राउंड शेप में है, बॉल के शेप में है, इसीलिए इस हैमर को हम लोग बोलते हैं बॉल पिन हैमर। यहाँ पे जो वुडन पार्ट यहाँ करके अटैच होता है इस पोजीशन पे, इसी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आई। और जिस फेस से हम लोग हैमरिंग करने का काम करते हैं उस फेस को हम लोग, उस पोजीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, इसका फेस, जहाँ से हम लोग हैमर करते हैं। तो ये है हमारा हैमर। ये हम लोग इससे पहले देख चुके हैं क्लू हैमर के बारे में, यहाँ पे जो है आपको दिख रहा है। और नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं, तो ये जो हैमर का जो टाइप है ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप जो दिया गया है वो उसके शेप के बेसिस पे ही हैमर को हम लोग जानते हैं। और उसका वर्किंग जो कंडीशन होता है, वर्किंग जो पोजीशन है, जो हैमर का जिस तरह का हम लोग यूज़ करते हैं उस बेसिस पे हैमर का हम लोग टाइप और इसका वर्क के हिसाब से डिवाइड किया गया है। तो देखिए यहाँ पे जो है सेकंड जो था मेरा है क्रॉस पिन हैमर। ये जो है इसका हेड पोर्शन जो होता है वो क्या होता है, ट्रायंगुलर शेप में होता है, जो कि क्या करता है, अगर कहीं पे हम लोग एक पोजीशन या एक पॉइंट को हम लोग हैमरिंग करने का वर्क करना पड़े तो उस पोजीशन को हम लोग क्या करते हैं, हैमर के थ्रू से हम लोग क्रॉस पिन हैमर के थ्रू से हम लोग हैमरिंग का काम करते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या है, स्ट्रेट हैमर।
स्ट्रेट हैमर का क्या यूज है, देखिए यहाँ पे इसका जो हेड पोर्शन जो है वो क्या है, स्ट्रेट शेप में है, तो इस इसलिए इस हैमर का जो नाम है वो स्ट्रेट हैमर है। ये हम लोग मेटल को सीट मेटल में कन्वर्ट करने के या फिर हैमरिंग के थ्रू से हम लोग सीट में कन्वर्ट करने में इसका यूज होता है। रिवेटल हैमर, ये जो है रिवेटल हैमर जो है ये क्या करता है, कहीं पे कील उल अगर फंसा हुआ है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, निकालने का काम करते हैं, और साथ ही साथ हैमर का जो वर्क है वो सारा वर्क हम लोग इसके थ्रू से करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है स्लग हैमर। स्लग हैमर का क्या यूज़ है, ये स्लग हैमर आप लोग देखे होंगे लोहार के पास बहुत ज़्यादा इसका यूज होता है। ये हैवी हैमर होता है, इससे क्या करते हैं कि लोहार लोग मेटल को जब गर्म करते हैं तो उसके बाद इसको क्या करता है, हीट करके इसको बीटिंग का काम करते हैं। इस हैमर के थ्रू से हैमरिंग का काम हम लोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट में हम लोग जाते हैं। नेक्स्ट जो है मैलेट। मैलेट एक प्रकार का क्या होता है, वुडन हैमर होता है। इसका क्या यूज़ है, इसको हम लोग देखते होंगे, आप लोग बहुत अच्छी तरह से इस चीज़ को फिगर को देख के आपको एक चीज़ पता चल रहा होगा कि ये हैमर अक्सर आपको वकील लोग के पास देखने को मिलता है या फिर हम लोग डॉक्टर के पास मिलेगा। ठीक है, यानी जो हड्डी स्पेशलिस्ट है उस जगह वो लोग क्या करते हैं, ये वुड हैमर का यूज़ करते हैं हड्डी का चेक करने के लिए, या फिर या फिर हम लोग देख इसको हम लोग देखते हैं मूवी में या फिर देखते हैं जो वकील लोग हैं ये वुडन हैमर का यूज होता है, जो कि इससे के थ्रू से देखे होंगे आप लोग ऑर्डर ऑर्डर का वकील लोग इस हैमर के थ्रू से यूज़ करते हैं। तो ये क्या होता है, मैलेट जो होता है ये क्या होता है, वुडन हैंडल हैमर होता है, और इसका जो फेस है वो क्या होता है, राउंड शेप का होता है, या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं ये अलग-अलग वर्क के हिसाब से इसका पोजीशन भी, फेस का पोजीशन भी चेंज होता है, उसका शेप भी चेंज होता है। तो ये राउंड और रेक्टेंगुलर दोनों शेप में पाया जाता है। ठीक है, और अगर हम लोग इस हैमर की बात करें तो इसका जो फेस जो होता है, यानी कि ये जो फेस होता है ये फ्लैट होता है, यानी कि क्या होता है, पूरी तरह से ये इसका फेस जो होता है वो पैरेलल होता है, फ्लैट सरफेस होता है। और इस हैमर का यूज किस कहाँ कहाँ पे होता है, कटिंग tools के लिए और वुडन हैंडल के रूप में इसको हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये हम लोग जो अभी डिस्कस कर रहे थे ये हैमर के टाइप के बारे में, हैमर का यूज़ के बारे में। तो इस तरह से हम लोग क्या किए, हैमर के बारे में सारा चीज़ डिस्कस किए। और हम लोग नेक्स्ट हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में। और जो लोग नए हैं हमारे चैनल्स के साथ जुड़ जाइए। मैं आपको पूरी तरह से डिप्लोमा का कंप्लीट कोर्स ऑल ब्रांच के लिए जो Workshop का सिलेबस है उसको लेकर मैं आया हूँ और कंप्लीट कोर्स आप लोग को मिलने वाला है। तो आप लोग जो लोग नहीं जुड़े हुए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें और अपने जो फ्रेंड हैं उससे शेयर करें ताकि आप, आपके अनुसार आपसे बच, आपके फ्रेंड को भी हेल्प मिले और जो जानकारी उसको मिलना चाहिए वो वहाँ तक आपको पहुँचे। Thank you for watching Hamara Careers360.